ताकि आप हमारे podcast के बेस्ट हाइलाइट्स एंजॉय कर पाएं। इसलिए हमने अपने podcast को छोटी-छोटी क्लिप्स में डिवाइड कर दिया है और वो क्लिप्स आपको मिलेंगी इस चैनल पर। तो जल्दी से हमारे क्लिप्स चैनल Divay Agarwal को भी सब्सक्राइब कर दो। आपने एक बड़े इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट के बारे में बताया, भूतों का मेला।
हाँ,
तो भूतों का मेला क्या चीज है ये?
ये भाई घोस्ट फेस्टिवल भी कह सकते हैं आप। आपने कभी आ, सुना ही होगा हमेशा कि मतलब अलग अलग मेले होते हैं, लेकिन भूतों का मेला इंडिया में, ये एक ऐसी जगह है एमपी में, बैतूल में, जगह का नाम है मलाजपुर, और ये साल में एक बार लगता है मेरे हिसाब से पंद्रह दिन के लिए। यहाँ पे वो लोग आते हैं, ये एक ऐसा हॉस्पिटल भी आप कह सकते हो कि जिन लोगों के ऊपर भूत प्रेत आत्मा चुड़ैल जिनका साया होता है। अब यहाँ पे ये लोग क्यों आते हैं? यहाँ पे लोग इनसे पीछा छुड़ाने के लिए आते हैं। बताते हैं कि वहां पे एक ऐसा कैद खाना है जो कैद कर लेता है लोगों के भूत प्रेत चुड़ैल को, अगर वो उनके ऊपर हैं। मोस्टली लोग जो मैंने वहां पे एक्सपीरियंस किया था, मैं दो चार दिन वहां पे रुक के आया था, मैंने एक्सपीरियंस किया था कि मोस्टली लोग साउथ इंडिया से बहुत आते हैं, तमिलनाडु, केरला, चेन्नई, दिल्ली, मतलब वैसे तो ऑल ओवर इंडिया से आते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा लोग वहां से आते हैं। वहां पे क्या है कि एक पेड़ है जो दिखने में तो बड़ा सीधा साधा लगता है कि एक नॉर्मल पेड़ लगता है, आप कह सकते हैं कि नॉर्मल पेड़ होगा जैसे देखते हैं, लेकिन भाई उस पेड़ के हर एक पत्ते में, हर एक डाली के अंदर बताते हैं कि कैद हैं भूत।
नॉर्मल लगता है। ओ।
मतलब कोई इंसान उस पेड़ को टच करने से पहले भी सोचे कि अगर वो पत्ता गिर गया, मेरे को तो ये लगता है कि जब वो पत्ता अगर गिर रहा है तो उसको हटाता कौन हो, होगा, क्योंकि डर इतना होगा, क्योंकि पता है यहाँ पे इनमें ये चीजें कैद होती हैं। ऐसा कहा जाता है और ऐसा बताया जाता है कि वहां पे आ, मतलब वो एक ऐसा हॉस्पिटल है, वहां पे एक प्रोसेस है कि अगर जैसे कोई एक विक्टिम है, कोई एक पेशेंट है जिसके ऊपर भूत प्रेत आत्मा किसी का भी साया है, एग्जाम्पल, वो उसको लेके आया, उसका कोई रिलेटिव लेके आया, वो क्या करते हैं कि वहां पे पहले उसे देखते हैं, देखने के बाद बोलते हैं ठीक है आप यहाँ पे आप रुकोगे और ये चीज हम कैद कर लेंगे और ये कैद करके हम यहीं रख लेंगे। तो उसका प्रोसेस क्या है, वहां पे थोड़ी दूर जाके एक नदी है, अगर उस नदी को देखोगे तो आपको लगेगा, मतलब मेरे को ऐसा बोलना नहीं चाहिए, लेकिन वो नदी एक ऐसी है कि जैसे नहीं कहीं बारिश हो जाती है पानी भर जाता है, तो एक बस ऐसी जगह है कि वहां पे आप देखोगे कि उस नदी में पहले आपको नहाना पड़ता है।
हम्म।
जब आप उस नदी से नहा के आओगे, फिर उसके बाद वहां के जो पंडित हैं, पुजारी हैं, वो आपको देखेंगे, देखने के बाद वो आपको टाइम देंगे कि शाम को इतने बजे हमसे मिलना। तो वहां पे इतना रश होता है कि हर एक एक इंसान वहां पे नहा के आता है, फिर वो वेट करता है, फिर वहां पे एक आरती होती है, बहुत बड़ी आरती होती है, मतलब मैंने वो अटेंड करी थी। तो उस आरती के टाइम भी सेम जैसे मेहंदीपुर बालाजी में लोग नहीं ऐसे परेशान होते हैं, बाल हिलाते हैं, चिल्लाते हैं, चीखते हैं, तो कुछ लोग वहां पे ऐसा करते हैं।
हम्म। हाँ।
जैसे ही वो आरती फिनिश होती है, फिनिश होने के बाद वहां पे एक आ, उस, उन पंडित जी का नाम मुझे नहीं पता, वो क्या करते हैं कि वो बाल पकड़ते हैं किसी भी विक्टिम के, किसी भी इंसान के जो परेशान है, जैसे एक लेडी है, मतलब मैंने अपनी आंखों से देखा था कि उन्होंने ऐसे बाल पकड़े थे और वो उसको ऐसे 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 हिलाए जा रहे हैं। और एक उनके पास ऐसे मोर के पंख की एक झाड़ू होती है, वो उसको बहुत तेज तेज मारे जा रहे हैं। और वो जो भी उससे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, सवाल पूछ रहे हैं, उसी टाइम पे वो रिस्पॉन्ड कर रहे हैं। मतलब उस वही वॉइस डिफरेंट हो जाती है कि मैं यहाँ से आया हूँ, मैं नहीं जाऊंगा, मैं नहीं छोड़ूंगा, मैं मार दूंगा, ये है वो है। तो वो उसे मारते हैं, मारते हैं, मारते हैं और उसको पकड़ते हैं और उसको फिर ऐसे एकदम धक्का दे देते हैं। धक्का देने के बाद जैसे ही वो एकदम पीछे होती है उस जगह से, तो भाई वो धीरे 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 अपना सर हिलाते रहते हैं। ऐसा एक लोग नहीं, ऐसे सारे लोग धीरे धीरे सर हिलाते हैं और वहां पे वो नॉर्मल हो जाते हैं। और बताते हैं कि उस जगह पे आप कभी जगह देखना भी, वो वीडियो देखना भी बैतूल की, उस जगह पे आ, सामने वो पेड़ है और बताते हैं कि वो आत्माएं, भूत प्रेत, चुड़ैल, जिन, जो जिस चीज का भी साया है, वो जाके उसमें कैद हो जाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनके ऊपर काफी ज्यादा एक ऐसी एंटिटीज होती हैं कि बहुत ज्यादा अ, मतलब स्ट्रांग है, तो उनके लिए शायद दो तीन दिन भी लगते हैं, जरूरी नहीं एक दिन में वो ठीक हो जाए। तो ये मेला जो है ये भाई कुछ टाइम के लिए लगता है, लेकिन ये इतना फेमस मेला है, ऐसे ऐसे लोग यहाँ पे आते हैं, एजुकेटेड लोग भी आते हैं। ऐसा नहीं है कि हम बोलें कि अंधविश्वासी लोग हैं। देखो, जो इंसान परेशान है वो हर एक चीज करता है अपने आप को बचाने के लिए। तो मैंने वहां पे ऐसे ऐसे लोगों को देखा, मैं उनसे मिला, मैंने उनसे पूछा, तो मुझे ये भी जानने को मिला कि यहाँ पे जब आप इस बैतूल एरिया को छोड़ के जाते हो तो रास्ते में आपको भूत प्रेत आत्माएं चुड़ैल दिखेंगे भी। ऐसा ये चीज लोकल लोगों ने बताई है मुझे, वहां के लोग नहीं, मतलब ऐसे कोई नॉर्मल लोग नहीं बताएगा।
हम्म। हम्म।
बताते हैं कि अगर आप ध्यान से देखोगे या शाम को गुजर रहे होगे उस जगह से, एक्चुअली जाना भी बड़ा मुश्किल है वहां पे। एक वो छोटा सा क्या कहते हैं रिक्शा सा आता है, वो भी उसका टाइम है, दो चार घंटे में एक बार आएगा, मतलब बहुत अंदर है, काफी जाके अंदर जाके है।
अच्छा। हाँ।
तो वहां पे आप जाओगे और वो भूत प्रेत आत्माएं चुड़ैल दिखते हैं। तो कई लोग बोलते हैं कि वो जो पेड़ के पत्ते गिर जाते हैं ना, ये चीज अभी तक कहीं जिक्र नहीं हुआ उसका, ये मैंने वहां के लोकल लोग से सुना था कि जो पेड़ के पत्ते गिर जाते हैं तो वो आत्माएं दोबारा निकल जाती हैं। वो वहां के लोगों को तो हार्म करती नहीं है, लेकिन वहां भटकती जरूर रहती है, लेकिन हार्म नहीं करेंगी, तो लोगों को वो दिखती हैं।
हम्म।
तो ये है एक भूतों का मेला, जैसे कि आप कह सकते हैं कि एक हॉस्पिटल।
वाह, ये जिसके बारे में बिल्कुल भी मुझे नहीं आइडिया था।
तो
मतलब मेहंदीपुर बालाजी के बारे में तो कई बार सुना, लेकिन ये तो बिल्कुल।
हाँ हाँ, ये नहीं किसी को नहीं पता, ये मैं ये शायद आज मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ, और ये मैंने बस एक बार वो वीडियो बनाई थी, लेकिन वो मेला बड़ा अलग ही है।
हाँ। हाँ।
आप देखोगे ना, मतलब एक नॉर्मल सी जगह है वहाँ पे, और लोग वहाँ पे बहुत टाइम से सेवा कर रहे हैं। मतलब ऐसे ऐसे लोग हैं जो पंजाब से, गुजरात से, बॉम्बे से आके वहाँ पे सेवा करते हैं, कि उनको लगता है कि हम यहाँ पे आ गए, हमने बस गुरुजी की सेवा कर दी, यहाँ पे कर दी।
हम्म। सेवा।
और वहाँ पे उनका नाम भी है, वहाँ के जो बाबा होया करते थे उन्होंने समाधि ले ली थी, बहुत बड़ी उनकी समाधि भी है।
हम्म।
तो उनका वो जनरेशन जनरेशन वाइज ऐसा चला आ रहा है कि उनके पास वो आप कह सकते हैं कि ब्लेसिंग्स हैं जिससे वो इन लोगों को बचाते हैं।
ब्लेस।
लेकिन कई जितने भी लोगों का मैंने वहां पे इंटरव्यू लिया था और मैंने एक्सपीरियंस किया था, तो सबके पॉजिटिव रिस्पॉन्स थे।
हम्म।
लेकिन वही है कि कुछ लोग बिलीव करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं, तो ऐसा कुछ था।
कुछ नहीं। लेकिन अब आपसे कॉन्वर्सेशन के बाद मैं तो और बहुत सारी चीज़ों में मानने लगा हूँ सागर।
<laughs>
एंड uh, ऐसे हमें I think बहुत सारी और बातें हैं जिसमें हम आगे भी डीप डाइव करेंगे, तो आपको वापस से podcast में जरूर आना पड़ेगा एक बार।
बिल्कुल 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 भाई, मेरे को तो मैं सच बताऊं, आपकी स्टोरीज तो मैं सुनता था शुरू से, जब भी मेरे को टाइम मिलता था कि हाँ यार सुनो, कि एक्चुअली वॉइस भी एक अलग ही होता है ना, आवाज का खेल भी होता है कह सकते हैं। लेकिन ये जो सेटअप देखा है ना मैंने, मैंने सच में बड़े बड़े लोगों का सेटअप देखा यार, मैं ना फैन हो गया सेटअप का देख के।
अरे thank you so much यार, thank you so much for coming.
thank you भाई, आप मिलते हैं जरूर और करेंगे फिर से कुछ नई बातों पर चर्चाएं।
Definitely. Absolutely.
Thank you भाई।